सबसे एक अच्छा अभ्यास है जो सूरी नमस्कार की भाती होती है उससे थोरस अलग रहेगा वो है चनर नमस्कार आईए हम उसे करके दिखाते हैं इसे आप रोजाना करते हैं तो सूरी नमस्कार की भाती ही इसमें फाइदा देखने को मिलेंगे और कुछ उसमें अतरिक्त फाइदा भी देखने को मिलेंगे जो हम बताएंगे तो आईए देखते हैं किस पकार चनर नमस्कार करते हैं सबसे पहले अपने को शंपाद आशन में खड़े होनी है और प्रतेक जो अवस्थाएं रहेंगे जो इनमें 14 अवस्था होते हैं कम से कम 10-10 सेकंड तक होल्ड कर कि रखने का इसको अभ्यास करने हैं तो पहला अपना अभ्यास प्रणाम आसन के इसमें 10 सेकंड रुकने का अभ्यास फिर में लगातार अभ्यास करते जाओंगा उसमें आप 10-10 सेकंड होल्ड अर्थाद रुकने का अभ्यास करेंगे आईए हम अभ्यास करते हैं हस्त उत् पादस्तासन एक पेर पीछे इस प्रकार अपना ध्यान आस्मान की और यह आवस्था है त्मर्ण नमासकार के फिर दोनु हाथ पूर्विस्थिती में दुसरा पेर पीछे परवतासन अस्टांग नमन भुजंगाशन पूर्वदासन पूर्विस्थिती में पूर्विस्थिती में दुसरा पीछे परवतासन की परवतासन अस्टांग नमन भुज़ त दूसरा पैर उन्हा शंपादाशन के पोजिशन में इस पकार हमें लगातार 6 से 8 बार करनी है तब इन्हें पूर कहा जाता है आसा करता हूँ कि यह वीडियो आपको बहुत फाजा मिलेगा आप लगातार इस अभ्यास को करेंगे इसमें जो अत्रिक्त जो फाजा बताना मैं चाह रहा था इसमें जो पेट में कमज रहती है या पेट के जो चरवी है उसे कम करने में बहुत ही जल्दी फाजा मिलता है बहुत ही जल्दी इसमें लाब डैक होती है थैंक यू